मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। भोपाल के टीटी नगर थाने में एक युवती Additional SP बनकर पहुँच गई। इतना ही नहीं, युवती ने थाने पहुंचकर head constable को लताड़ भी लगा दी। पुलिस को युवती की वर्दी पर लगे nameplate पर नंबर देखकर फर्जी एडिशनल होने का शक हुआ तो पुलिस ने उसे हिरासत में ले लिया, जहाँ हिरासत में युवती ने पूछताछ में कई चौंकाने वाले खुलासे किए। उसने बताया कि वर्दी उसने YouTube पर देखकर बनाई है। दरअसल युवती 22 नवंबर को अपने मौसेरे भाई और भाभी के साथ न्यू मार्केट घूम रही थी। थोड़ी देर बाद शाम को भाई भाभी को टीटी नगर थाने लेकर पहुँची और कहा कि ये उनका ऑफिस है, ऑफिस से होकर आती हूँ। इसके बाद युवती थाने के मेन गेट से होकर परिसर में बने ASP ऑफिस पहुँची। इसके बाद वो एक head constable से बातचीत करते हुए रौब झाड़ने लगी। इस दौरान युवती ने head constable को जमकर फटकार लगाई। head constable पर रौब झाड़ रही युवती पर थाना प्रभारी की नजर पड़ती है तो थाना प्रभारी अपने कैबिन से निकलकर युवती के पास पहुँचते हैं। थाना प्रभारी ने युवती से बातचीत की। बातचीत के दौरान उनकी नजर उसके बैच पर पड़ी। उन्होंने बैच पर उसके नाम के साथ लिखा नंबर दिखाई दिया, जो कि Additional SP के नाम के साथ नहीं होता है। थाना प्रभारी को शक हुआ तो उन्होंने पुलिस से जुड़े कुछ सवाल किए। इन सवालों को सुनकर युवती अचानक घबरा गई और पुलिस समझ गई कि ये Additional SP फर्जी है।
एक महिला के द्वारा फर्जी Additional SP बनकर और उनकी वर्दी पहनकर थाना क्षेत्र में उनके विरुद्ध अपराध पंजीबद्ध किया गया है। वे न्यू मार्केट व्यवस्था लगी हुई थी, वहाँ पर हमारी महिला आरक्षक और प्रधान आरक्षक थे, वहाँ पर एएसआई भी थे। उनके द्वारा देखा गया कि एक महिला Additional SP की वर्दी पहनकर घूम रही है। उसके द्वारा उसी दौरान उन जो न्यू मार्केट व्यवस्था लगी हुई थी, उनके द्वारा उनके पास में जाके जब पूछा गया तो कुछ संतोषजनक जवाब न मिलने पर उनके द्वारा उन्हें थाना लाया गया। थाना लाके उनसे पूछताछ की गई। जब पूछताछ की गई और उसके बारे में डिटेल प्राप्त की गई, उसके पश्चात जब पता चला कि ये महिला कोई भी पुलिस विभाग में पदस्थ नहीं है, ये एमपीपीएससी की तैयारी कर रही थी, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ और उसी दौरान उन्होंने परिवार को बता दिया कि मेरा सिलेक्शन Additional SP के पद पे हो गया है और मैं ज्वाइनिंग करने जा रही हूँ। ज्वाइनिंग करने का उन्होंने बताया था। उसी दौरान टीटी नगर में उन्होंने जब इस प्रकार का कृत्य करते हुए पाए जाने पर उनके खिलाफ अपराध पंजीबद्ध किया गया है।
जानकारी के मुताबिक आरोपी युवती शिवानी चौहान एमआईजी रोड इंदौर की रहने वाली हैं। उनके पिता ड्राइवर हैं, मां हाउसवाइफ हैं। युवती ने पुलिस पूछताछ में ये भी बताया कि वो यूपीएससी का मेंस एग्जाम क्लियर कर चुकी हैं। बहरहाल फर्जी ASP अब पुलिस की गिरफ्त में है।